देश में लोकसभा चुनाव के शंखनाद से पहले राज्यसभा चुनाव होने हैं। ज़्यादा नहीं, बस दिन बाद 27 फरवरी को देश के 15 राज्यों की छप्पन राज्यसभा सीटों के लिए मतदान होगा। इन सीटों के लिए 15 फरवरी तक नामांकन की पूरी प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। इन 15 राज्यों में हिमाचल प्रदेश का भी नाम शामिल है। लेकिन इस चुनाव में कांग्रेस को खेला होने का डर सता रहा है। डर इस बात का कि कहीं उसके कुछ नाराज़ विधायक क्रॉस वोट ना कर दे और फिर चुनाव से गैर हाजिर हो जाए। बाकायदा इसे लेकर कांग्रेस ने अपने विधायकों के लिए विहिप जारी किया है। विहिप पर सभी कांग्रेस विधायकों के हस्ताक्षर करवाए जा रहे हैं। विहिप के मुताबिक सभी विधायकों को वोट डालते हुए अपना वोट पोलिंग एजेंट को दिखाना होगा, अनिवार्य होगा। BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का कार्यकाल पूरा होने के बाद हिमाचल प्रदेश की यह सीट खाली हुई है। प्रदेश की इस राज्यसभा सीट पर मुकाबला कांग्रेस के अभिषेक मनु सिंघवी और BJP के हर्ष महाजन के बीच है। कांग्रेस को पहले लग रहा था कि बहुमत होने की वजह से इस सीट पर उनके उम्मीदवार बिना वोटिंग के ही विजयी घोषित कर दिए जाएँगे, लेकिन BJP के द्वारा कम विधायक होने के बावजूद कैंडिडेट उतारने की वजह से यह चुनाव अब दिलचस्प हो गया है। अड़सठ विधायकों वाली हिमाचल विधानसभा में महज 25 विधायक हैं, लेकिन इसके बावजूद BJP ने अपना कैंडिडेट इस चुनाव में उतार दिया है, जबकि कांग्रेस के पास 40 विधायक है और तीन निर्दलीय विधायकों का भी समर्थन है। बहुमत न होने के बावजूद BJP के द्वारा कैंडिडेट उतारने की वजह से इस चुनाव में खेला होने की आशंका जताई जा रही है। कांग्रेस के कुछ विधायक मंत्री पद और चेयरमैनशिप न मिलने के कारण सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू से नाराज़ बताए जा रहे हैं। BJP इन्हीं नाराज़ विधायकों को अंदर खाने अपने पक्ष में लाने में लगी है। हर्ष महाजन साल 2022 के विधानसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस छोड़ BJP में शामिल हुए थे। ऐसे में BJP ने उन्हें चुनावी मैदान में उतारा है। हर्ष महाजन ने जब BJP की सदस्यता ली थी तो उसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व की सराहना करते हुए कांग्रेस नेतृत्व को आड़े हाथों लिया था। उन्होंने कहा था कि जब तक वीरभद्र सिंह थे तब तक वहां कांग्रेस थी, लेकिन हिमाचल प्रदेश में आज कांग्रेस दिशाहीन और नेतृत्व विहीन हो गई है। हर्ष महाजन ने कहा, कांग्रेस में ना लीडर ना नेता है और ना ही विजन दृष्टिकोण है, बस मां बेटे का राज है। गौरतलब है कि हर्ष महाजन साल 2022 के विधानसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस छोड़ BJP में शामिल हुए थे। ऐसे में BJP ने उन्हें बड़े प्रबंधन की उम्मीद के साथ चुनावी मैदान में उतारा है। हिमाचल प्रदेश विधानसभा में कुल अड़सठ विधानसभा सीटें हैं। इनमें से 40 पर कांग्रेस और 25 पर BJP के विधायक जीते हैं। वहीं तीन अन्य सीट निर्दलियों के खातों में हैं। नालागढ़ से कृष्ण लाल ठाकुर, देहरा से होशियार सिंह और हमीरपुर से आशीष शर्मा निर्दलीय विधायक हैं। इनमें कृष्ण लाल ठाकुर और होशियार सिंह BJP से बागी होकर चुनाव लड़े थे। वहीं आशीष शर्मा कांग्रेस से बागी होकर चुनाव जीत विधायक बने हैं।
ऐसे में क्या कहना है आपका इस पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। रिश्वत के आरोप में नेताओं को ऐसे पीटने पर आपकी राय ज़रूर बताइएगा। आपके पार्षद को महिलाओं ने सरे रहा चप्पलों से पीटा, कॉलर पकड़कर खींचा और फाड़ा कुर्ता, थाने में घुसकर बचाई जान। महिलाओं ने आरोप लगाया है कि आम आदमी पार्टी से निर्वाचित हुए वार्ड क्रमांक 14 के पार्षद जुगल मेहरा ने प्रधानमंत्री आवास योजना में किस्त डलवाने के नाम पर दस दस हज़ार रुपए की रिश्वत मांगी है। इस घटना के बाद जहाँ शहर में नगर पालिका के भ्रष्ट पार्षद के खिलाफ चर्चा का बाज़ार गर्म हो गया, इस पूरी घटना का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। मध्य प्रदेश के श्योपुर से एक हैरान करने वाला मामला सामने आ रहा है। कुछ महिलाओं ने आम आदमी पार्टी के एक पार्षद की पिटाई कर दी। बताया जा रहा है कि करीब एक दर्जन महिलाओं ने दुकान के बाहर बैठे नगर पालिका के वार्ड पार्षद को पकड़कर उनकी चप्पलों से पिटाई की है। इस दौरान महिलाओं ने पार्षद पर काम कराने के एवज में रिश्वतखोरी करने के आरोप भी लगाए हैं। आप पार्षद की पिटाई का वीडियो भी सामने आया है। इस वीडियो में महिलाएँ पार्षद को चप्पलों से पीटती नज़र आ रही है और लोगों की भीड़ तमाशा देख रही है। हालाँकि जैसे तैसे पार्षद कोतवाली पहुँचे और रिपोर्ट दर्ज कराई। मामला कोतवाली थाने के ठीक सामने का है, जहाँ शहर के वार्ड चौदह के पार्षद जुगल मेहरा के साथ उनके वार्ड की कुछ महिलाओं ने चप्पलों से मारपीट की। इस दौरान पार्षद खुद को बचाने की कोशिश करते रहे, लेकिन महिलाएँ उन्हें चप्पलों से पीटती रही। बाद में लोगों की भीड़ के समझाने पर महिलाएँ वहाँ से चली गई। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि आप पार्षद को लेकर महिलाओं का आरोप है कि जुगल मेहरा ने प्रधानमंत्री आवास योजना में किस्त डलवाने के नाम पर दस दस हज़ार रुपए की रिश्वत मांगी थी, जिसकी वजह से महिलाएँ नाराज़ थीं। शनिवार को नगर पालिका में विकसित भारत संकल्प यात्रा का कार्यक्रम था। इस कार्यक्रम में जुगल मेहरा भी शामिल हुए थे, जिसके बाद महिलाओं ने अचानक जुगल मेहरा को पकड़ लिया और फिर मारपीट शुरू हो गई। सिटी कोतवाली के टीआई योगेंद्र सिंह जादौन का कहना है कि मामले में पार्षद जुगल मेहरा के साथ मारपीट का मामला कोतवाली थाने में दर्ज कर लिया गया है। पार्षद ने चार नामजद महिलाओं के खिलाफ प्रकरण दर्ज कर लिया है। विवेचना उपरांत नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। वहीं लोकसभा चुनाव के लिए दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच गठबंधन हो गया है। अरविंद केजरीवाल हर सभा में इंडिया गठबंधन के लिए सातों सीटों पर लोगों से मतदान की अपील कर रहे हैं। रविवार को दिल्ली के आम आदमी पार्टी के मुख्यालय पर पानी के बढ़े हुए बिलों के लिए दिल्ली सरकार द्वारा लाई गई वन टाइम सेटलमेंट स्कीम को अधिकारियों द्वारा रोके जाने के मुद्दे पर केजरीवाल ने कहा कि जिन मुश्किल हालातों में वे काम कर रहे हैं, इसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज मिलना चाहिए। ऐसे में क्या कहना है आपका इस खबर पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।
कांग्रेस के जानकार सूत्रों का कहना है कि प्रियंका गांधी वाड्रा नाराज़ है। वह राज्यसभा से अपनी पारी की शुरुआत करना चाहती थी, लेकिन उनको मौका नहीं मिला। पिछले कई वर्षों से उनके करीबी नेता इसकी मांग कर रहे हैं। इस बार पक्के तौर पर कहा जा रहा था कि वह राज्यसभा में जाएगी, जिन्होंने खुद इसके लिए बहुत भागदौड़ की थी। पिछले दिनों वह शिमला में थी और वहीं से हैदराबाद गई थी और मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी से मिलकर लौटी थी। कहा जा रहा था कि वह हिमाचल प्रदेश या तेलंगाना से राज्यसभा में जा सकती है। जब यह तय हो गया कि सोनिया गांधी राजस्थान से राज्यसभा में जाएगी, तब उनकी उम्मीद और ज़्यादा बढ़ गई थी और वह हिमाचल से उच्च सदन में जा सकती है। लेकिन उनका नाम तय नहीं हुआ और सोनिया गांधी ने रायबरेली के लोगों को एक भावुक चिट्ठी लिखी तो उसमें संकेत दे दिया कि परिवार का कोई सदस्य चुनाव लड़ सकता है। बताया जा रहा है कि इस बात से प्रियंका नाराज़ है। वह अमेठी में पिछले चुनाव में राहुल गांधी का हश्र देख चुकी है, इसलिए उनको पता है कि वह रायबरेली लड़ेगी तो भाजपा की पूरी मशीनरी उनको हराने में जुट जाएगी, इसलिए वह लड़ना नहीं चाहती है। इसके अलावा वह बिना किसी प्रभार के महासचिव बनाकर रखे जाने से भी नाराज़ है। तभी कहा जा रहा है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के 35 दिन से ज़्यादा हो जाने के बावजूद वह उसमें शामिल नहीं हुई। उत्तर प्रदेश में जब राहुल की यात्रा पहुँची तो बताया गया कि प्रियंका बीमार है और इसलिए यात्रा में शामिल नहीं होगी। वहीं आपको बता दें कि यूपी में कांग्रेस जिन 17 लोकसभा सीटों पर लोकसभा चुनाव लड़ने वाली है, उसमें रायबरेली, अमेठी, कानपुर नगर, फतेहपुर सीकरी, बांसगांव, सहारनपुर, प्रयागराज, महराजगंज, वाराणसी, अमरोहा, झांसी, बुलंदशहर, गाजियाबाद, मथुरा, सीतापुर, बाराबंकी और देवरिया का नाम शामिल है। बीते दिनों यूपी प्रभारी महासचिव अविनाश पांडे ने बड़ी प्रतिक्रिया ज़ाहिर करते हुए कहा कि पार्टी नेतृत्व विचार विमर्श के बाद इसे जल्द ही अपने उम्मीदवारों की लिस्ट में बीते दिनों यूपी प्रभारी महासचिव बीते दिनों यूपी प्रभारी महासचिव अविनाश पांडे ने बड़ी प्रतिक्रिया ज़ाहिर करते हुए कहा कि पार्टी नेतृत्व विचार विमर्श के बाद इसे जल्द ही अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करेगा। सीट बंटवारे को लेकर सपा और कांग्रेस के बीच गठबंधन टूटने के कगार पर था। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने दोनों पार्टियों के बीच सुलह कराने और सीट बंटवारे समझौते को अंतिम रूप देने में अहम भूमिका निभाई है। प्रियंका गांधी और अखिलेश यादव दोनों नेताओं की फोन पर चर्चा करके सीट बंटवारे पर सहमति बना ली। बीते दिनों अखिलेश यादव ने 11 सीटों का प्रस्ताव खड़गे को दिया था, जिसके बाद खड़गे ने कहा था कि हमें 17 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी जिसके बाद खड़गे ने कहा था कि हम 17 सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं।
अखिलेश की दी गई सूची को कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने रख लिया, उस पर कोई विचार नहीं किया। ऐसे में कांग्रेस और सपा के बीच फंसी हुई पेंच सुलझने की बजाय उलझती नजर आ रही थी। ऐसे में तमाम सियासी रसाकसी के बीच कांग्रेस हाईकमान और सपा के बीच आपसी सहमति के बाद सीटों का ऐलान हो गया। वहीं उत्तर प्रदेश के आगरा में रविवार को कांग्रेस नेता राहुल गांधी और समाजवादी पार्टी नेता अखिलेश यादव एक मंच से जनसभा को संबोधित करेंगे। दोनों पार्टियों के नेता याद करते हैं कि यह मौका साल भर बाद आ रहा है। ऐसे में क्या कहना है आपका इस पर कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत। मंदिर को अगर दान चढ़ावे में एक करोड़ मिलेगा तो कर्नाटक की कांग्रेस सरकार को देना होगा दस लाख। यह कैसा कानून लेकर आई कांग्रेस सरकार? कांग्रेस के पक्ष में खड़े हिंदुओं की नींद कब खुलेगी? दरअसल कर्नाटक की कांग्रेस सरकार के मंदिरों की कमाई पर अधिक टैक्स वसूलने के मंसूबे पर पानी फिर गया है। इस संबंध में लाया गया विधेयक कर्नाटक के विधान परिषद में पारित नहीं हो पाया। भाजपा और जेडीएस के गठबंधन ने इस विधेयक को संयुक्त रूप से विधान परिषद में गिरा दिया। कर्नाटक में 10 लाख से अधिक के वार्षिक आय वाले मंदिरों से कोष एकत्र करने संबंधी कांग्रेस सरकार का विधेयक विधान परिषद में भाजपा जेडीएस गठबंधन के चलते गिर गया। कर्नाटक हिंदू धार्मिक संस्थान और धर्मार्थ बंदोबस्ती संशोधन विधेयक 2024 को इस सप्ताह की शुरुआत में विधानसभा से मंजूरी मिल गई थी। इसके बाद विधेयक को स्वीकृति के लिए विधान परिषद भेजा गया था। विधानमंडल के ऊपरी सदन में यह विधेयक गिर गया। विधान परिषद में ध्वनि मत से यह विधेयक गिर गया। विधान परिषद में विपक्षी दलों के पास बहुमत है। इस तरह कर्नाटक की कांग्रेस सरकार और मुख्यमंत्री सिद्धारमैया के मंसूबों पर पानी फिर गया। विधेयक में 10 लाख रुपए से 1 करोड़ रुपए के बीच वार्षिक आय वाले मंदिरों में 5 प्रतिशत और 1 करोड़ रुपए से अधिक आय वाले मंदिरों में 10 प्रतिशत राशि एकत्रित करने का प्रस्ताव था। विधेयक में कहा गया है कि एकत्रित धन को राज्य धार्मिक परिषद द्वारा प्रशासित एक साझा कोष में डाला जाएगा, जिसका उपयोग 5 लाख से कम आय वाले सी श्रेणी के मंदिरों, राज्य नियंत्रित के अर्चकों, पुजारियों के कल्याण के लिए किया जाएगा। 75 सदस्यों वाली कर्नाटक विधान परिषद में मंदिरों की कमाई पर टैक्स लगाने वाले इस विधेयक को ध्वनि मत से खारिज कर दिया गया है। कर्नाटक विधान परिषद में कांग्रेस सरकार अल्पमत है। कांग्रेस कर्नाटक के इस उच्च सदन में भाजपा के पास 35 और जेडीएस के पास 8 सदस्य हैं। एक सदस्य निर्दलीय भी है, जबकि कांग्रेस के पास यहां मात्र 30 ही सदस्य है। एक पद अभी रिक्त है। मुजराई मंत्री रामलिंगा रेड्डी ने विपक्ष को समझाने की कोशिश करते हुए सदन को आश्वासन दिया कि सरकार मंदिर समिति के अध्यक्ष के मनोनयन में हस्तक्षेप नहीं करेगी और मंदिरों से साझा कोष में दी जाने वाली प्रस्तावित राशि को भी कम करेगी। विपक्ष ने विधेयक पारित करने से पहले इसमें संशोधन किए जाने पर जोर दिया।
जिसको देखते हुए रेड्डी ने सोमवार तक का समय मांगा और कहा कि उन्हें मुख्यमंत्री सिद्धारमैया के साथ इस पर चर्चा करने की ज़रूरत है, क्योंकि इसमें वित्तीय निहितार्थ शामिल है। सभापति के रूप में मौजूद उप सभापति एम के प्रणेश ने सोमवार तक का समय न देते हुए कहा कि ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, क्योंकि सदन पहले ही विधेयक पर विचार कर चुका है। इसके बाद विधेयक पर मतदान हुआ और यह विपक्षी भाजपा जेडीएस गठबंधन के संख्या बल की वजह से गिर गया। क्या कहना है आपका इस पर कमेंट सेक्शन में? अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।
लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। कांग्रेस के प्रदेश उपाध्यक्ष और राज बब्बर के करीबी उपेंद्र सिंह ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। पार्टी छोड़ने के पीछे उपेंद्र ने जमीनी कार्यकर्ताओं की उपेक्षा का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि इसी से आहत होकर उन्होंने कांग्रेस पार्टी से इस्तीफा दे दिया। उपेंद्र ने भाजपा का दामन भी थाम लिया है। बता दें कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा आगरा पहुँची है, लेकिन उनके आगरा पहुँचने से पहले ही उपेंद्र ने कांग्रेस छोड़ दी। इससे कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं में निराशा देखी जा रही है। उपेंद्र चुनाव भी लड़ चुके हैं। 2022 में वे आगरा ग्रामीण सीट से चुनावी मैदान में उतरे थे। उपेंद्र राज बब्बर के काफ़ी करीबी माने जाते हैं। वे पार्टी जिला अध्यक्ष भी रहे हैं। उपेंद्र ने उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी को अपना इस्तीफा भी भेज दिया है। उपेंद्र सिंह वर्ष 2012 व 17 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के टिकट पर किस्मत आजमा चुके हैं। यूपी के आगरा में कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव भी शामिल हुए हैं। इस दौरान कांग्रेस नेता राहुल गांधी और अखिलेश यादव गले भी मिले। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाड्रा ने अखिलेश का स्वागत किया और कहा कि हम दिल से अखिलेश यादव का भारत जोड़ो न्याय यात्रा में स्वागत करते हैं। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा कि आगरा शहर दुनिया में जाना जाता है। मुझे खुशी है कि ये जो मोहब्बत की दुकान को लेकर जो चल रहे हैं, ये मोहब्बत का शहर है। जितनी मोहब्बत भर सकते हैं, भरकर ले जाइए और पूरी यात्रा में बांटते चलिए। वहीं राहुल गांधी ने कहा, अगर आप गरीब हैं तो आपके साथ 24 घंटे देश में अन्याय होगा। नफरत का कारण अन्याय है, इसलिए हमने अपने यात्रा में न्याय शब्द को जोड़ दिया है।